Gadit mantra में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि Allahabad High Court की एग्ज़ाम जो हुए थे उनकी आंसर की जारी हो चुकी है। जो इस बार का प्रोसेस थोड़ा सा लेट रहा है, यानी कि आपका पता एग्ज़ाम जो है दस ग्यारह और सत्रह अठारह को हुआ था और आपकी आंसर की रिलीज हुई है कल, यानी कि बहुत लेट प्रोसेस हो गया है। फिर भी मान लो इनका प्रोसेस तो आ, लेट हुआ है, लेकिन हो सकता है कि आगे का प्रोसेस इनका थोड़ा सा सही रहे। तो आप आ, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने आंसर की अपनी मिलाई हुई है, उनके नंबर जो पहले आ रहे थे उससे भी कम नंबर हो गए हैं, क्योंकि आंसर की में कुछ आंसर ही गलत दिए गए हैं और इनका प्रोसेस इतना ज़्यादा उल्टा सीधा है, यानी कि एक आप ऑब्जेक्शन रेज करेंगे तो उसके लिए पाँच सौ रुपये चार्ज कर रहे हैं। तो ये भी इनको एक तो आंसर खुद गलत दें और उसके बाद पाँच सौ रुपये आपके पेमेंट करवाएँ। तो इसमें क्या है ना कि बहुत सारे लोग अब जो है सब ऑप्शन क्वेश्चन मिला लीजिए कि कौन कौन से गलत हैं, तो कुछ लोग रेज कर दें तो हालांकि नंबर तो सबको वैसे भी मिल जाएंगे मान लो करेक्शन जब करेंगे तो। फिर भी ओवरऑल हम लोग ये देख लेते हैं कि कितनी सभी पोस्टों की लगभग एक्सपेक्टेड कट ऑफ जाएगी। जैसा कि आपको पता है कि पेपर का जो लेवल रहा है बहुत अच्छा रहा है, यानी कि पिछले साल की भी यदि हम आप कंपैरिजन करेंगे तो उसके हिसाब से इस बार के पेपर का लेवल बहुत अच्छा आया। तो कितनी एक्सपेक्टेड कट ऑफ जाएगी उसके पहले आप थोड़ा प्रीवियस कट ऑफ यदि देख लेंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा आइडिया लग जाएगा कि कितने चांसेस इस बार होने के। और आपको पता है कि पिछला जो पेपर था इस बार के पेपर की तुलना में काफ़ी सरल था, मतलब सरल नहीं कह सकते हो, लेकिन ये पेपर वो पेपर की यदि आप तुलना करोगे तो ये मान के चलिए कि ये पेपर यदि हंड्रेड परसेंट है तो वो मान के चलिए लेवल वाइज वो सेवेंटी परसेंट के मार्जिन पे था। तो ये मान के चलिए कि इस बार की कट ऑफ जो है कम जाएगी। और मैं जो आपको नंबर बताने वाला हूँ, यदि इस रेंज में आप लाई करते हैं तो आप स्किल की तैयारी करें। आपको पता है कि Stenographer की और junior assistant oblique trade apprentice की तो स्किल होना है, जबकि जो group d का एग्ज़ाम है इसका मेंस होता है, यानी कि group d में दो एग्ज़ाम होते हैं। तो आप प्रिपरेशन करें, उनका प्रोसेस जल्दी रहेगा। ये मान के चलिए फरवरी के सेकेंड वीक तक ज़्यादातर चांसेस हैं कि आपकी स्किल ये मेंस वगैरह हो जाए, ठीक है। तो अभी देख लेते हैं प्रीवियस ईयर कट ऑफ कितनी की थी, तब ज़्यादा अच्छे से चांसेस बन जाएंगे समझने में। तो यहाँ से आप देखेंगे कि जो ग्रुप सी का है वो कट ऑफ है आपकी दो हज़ार सोलह सत्रह में जो वैकेंसी आई थी उसकी आप कट ऑफ देखेंगे तो यूआर की एक सौ छत्तीस दशमलव चार चार है, ओबीसी की एक सौ चौंतीस दशमलव चार, एससी की एक सौ सत्ताईस, एसटी की एक सौ सात। इसके बाद आप ये नीचे देख सकते हैं पूरी कट ऑफ आपके सामने दी हुई है, ठीक है। इसमें क्या है, पेपर का लेवल थोड़ा सा इजी आ गया था। और आपको पता है कि जो ग्रुप सी होती है इसकी कट ऑफ जो बनती है फाइनल कट ऑफ, और आपको पता है प्री की रिजल्ट, प्री का रिजल्ट आता है, कट ऑफ कभी नहीं आती है। हो सकता है इस बार ये कट ऑफ भी डिसाइड करते हैं, एनटीए करवा रही है तो पता नहीं, लेकिन ये मान के चलिए कि कट ऑफ आने के चांसेस नहीं, जो लोग सेलेक्ट हो गए उनका सिर्फ रोल नंबर आएगा, ठीक है। अब देखो पेपर का लेवल सरल था तो कट ऑफ एक सौ पचास में एक सौ छत्तीस पॉइंट फोर फोर चली गई। अभी दिखाते हैं मैं दो हज़ार अठारह उन्नीस वाली कट ऑफ आपको।
तो ये आप देखेंगे 2018 19 18 19 वाला जो कट ऑफ है वो फाइनल कट ऑफ 126 है। आप देखेंगे पहले 136 गया था, ये 126 है। ओबीसी का 119 है और शेड्यूल कास्ट का यहाँ पर आप देखेंगे 114 है। शेड्यूल ट्राइब का शेड्यूल ट्राइब का आप देखेंगे तो 92 है ओनली। वुमेन इन जनरल का देखेंगे तो 121 है। वुमेन अदर का देखेंगे, ओबीसी का देखेंगे तो यहाँ पर 125 है। वुमेन शेड्यूल कास्ट का 115 है। वुमेन शेड्यूल ट्राइब का 119 है। पहले ईडब्ल्यूएस नहीं होता था, इस बार ईडब्ल्यूएस भी है, तो नई कटाव आपको उसकी भी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा कि मार्जिन क्या है, पूरा खेल जो है वो पेपर के लेवल का, यानी कि पेपर का लेवल यदि इजी आएगा तो कट ऑफ अपने आप अच्छी खासी बढ़ जाएगी, और पेपर का लेवल यदि टफ आएगा तो कट ऑफ घट जाएगी। तो आप यदि 2016-17 वाला पेपर उठा के देखें और 2019 का पेपर देखें तो थोड़ा सा वेरिएशन आपको पेपर में मिलेगा। इस हिसाब से यदि आप ये 2022 वाला पेपर देखें तो और वेरिएशन मिलेगा, यानी कि कट ऑफ अपने आप यहाँ से डिक्रीज़ होने के चांसेस है, ठीक है। तो अब ज़रा इस और आगे देख लेते हैं, ये ग्रुप सी की थी। तो ये देखेंगे आप stenographer grade third Hindi cut off marks, यहाँ पर यू आर की आप देखेंगे तो एक सौ बासठ point two one six seven, O B C की आप देखेंगे तो एक सौ तिरपन point five nine one seven, schedule caste की देखेंगे तो एक सौ पैंतालीस, शेड्यूल ट्राइब की देखेंगे एक सौ पैंतीस, वुमेन जनरल एक सौ छप्पन, अदर अदर बैकवर्ड क्लासेस एक सौ उनसठ point five zero, women caste women schedule caste की एक सौ पचास और वुमेन शेड्यूल ट्राइब की वैकेंसी नहीं थी। तो आपको मैंने अभी जो कट ऑफ दिखाई है इसमें आप ये देखेंगे कि जो महिला की ओबीसी कैंडिडेट हैं उनकी कट ऑफ हर जगह पर हाई दिखाई दे रही है। ये ऐसा हो सकता है कि वैकेंसीज कम हो और कैंडिडेट ज़्यादा हो, उसके हिसाब से भी कट ऑफ बढ़ जाती है, ठीक है। तो और भी देख सकते हैं आप group d की मैं कट ऑफ आपको दिखाने वाला हूँ। तो ये जो फाइनल कट ऑफ है 2016-17 वाली group d की आप यहाँ से देखेंगे तो कट ऑफ बहुत ज़्यादा है। ये 200 नंबर पे कट ऑफ बनती है। You are की एक सौ तिरानवे, ओ बी सी की एक सौ इक्यानवे, एस सी की एक सौ नवासी, एस टी की एक सौ अठहत्तर। अब देखेंगे D F F U R one eight nine, D F F O B C एक सौ इक्यानवे, एस सी की कोई वैकेंसी नहीं थी, एस टी की एक सौ चौहत्तर। इसके बाद एक्स सर्विस मैन का यहाँ पर आप कोटा देख सकते हैं कि ओवर। इसके बाद वुमेन की देख सकते हैं, वुमेन भी अच्छी खासी थी। वुमेन you are की आप देखेंगे तो एक सौ छाछठ गई भाई, ओ बी सी की एक सौ चौरासी। आप देखो बाईस नंबर का डिफरेंट आ रहा है महिला और you are में और ओ बी सी में। तो आप देखेंगे जितनी कट ऑफ मैंने आपको दिखाई है तो ओवरऑल आप ये देखेंगे कि महिलाओं में ओ बी सी कट off अच्छी खासी जा ही रही है। इसके बाद देखेंगे अब यदि वुमेन एस सी हैं तो आप एक सौ चौहत्तर, वुमेन एस टी हैं तो एक सौ पचपन। इसके बाद ये आप देख सकते हैं, ठीक है। ओवरऑल पूरा डिपेंड करता है कट ऑफ पेपर के ऊपर। आप ये देखो कि 200 नंबर पे ये जो आपको कट ऑफ दिखाई दे रही है एक सौ तिरानवे, तो आप खुद एनालाइज करें कि 200 पे एक सौ तिरानवे बहुत ज़्यादा नंबर होते हैं, यानी कि 96.5 तो लेकिन आप पेपर का जब लेवल देखेंगे तो पेपर भी बहुत इजी था, यानी कि आप आराम से पेपर करेंगे, जल्दबाजी नहीं करेंगे तो अच्छे खासे नंबर आ जाएंगे। जबकि इस बार का जो पेपर रहा वो बहुत अच्छा रहा है, ठीक है, यानी कि पेपर बैलेंस पेपर बनाया गया। और आप ये देखेंगे कि जो चारों पेपर हुए हैं वो एक ही लेवल पे हुए हैं, ऐसा नहीं कि कोई पेपर सरल कर दिया कोई पेपर कठिन कर दिया, अच्छा ठीक ठाक पेपर बनाएंगे तो ये मान के चलिए आपकी कट ऑफ अच्छी खासी घटेगी ही घटेगी, ठीक। तो अब मैं कट ऑफ बताने वाला हूँ। इस रेंज में यदि आप लाई करते हैं प्लस माइनस का तीन का वेरिएशन लेके चलेंगे, <clears throat> जो नंबर बताऊंगा उससे माइनस तीन भी आपकी आपके आ रहे हैं तो भी आपको अपनी प्रिपरेशन करते रहना, पीछे नहीं हटना है, ठीक है, क्योंकि ये अच्छा प्रोसेस है आपको सिलेक्शन मिलने का। तो देखते हैं कितनी कट ऑफ जाएगी। यदि ग्रुप सी की बात की जाए और आप you are category में आते हैं तो ये मान चलिए सत्तर से बहत्तर के रेंज में आपके नंबर आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ऐसे ओबीसी की बात की जाए तो sixty seven to sixty nine number, E W S sixty five to sixty seven, S C की इकसठ से तिरसठ, एस टी की छप्पन से अट्ठावन। फिर से मैं कहूँगा माइनस के तीन नंबर वाले भी अपनी प्रिपरेशन रोके ही नहीं, प्लस के तीन है यानी कि सेवेंटी हमने बताया मिनिमम नंबर, माइनस तीन यानी कि सिक्सटी सेवन नंबर यदि आपके आ रहे हैं, you are हैं, तो भी आप अपनी प्रिपरेशन करते रहें। ऐसे ही जो मैंने पहले जो बताई है sixty seven to sixty nine, इस रेंज में भी आप माइनस के तीन आ रहे हैं तो आप अपनी तैयारी बंद ना करें, ठीक है। चांसेस बहुत ज़्यादा हैं सेलेक्ट होने के, ठीक, क्योंकि नंबर बहुत कम लोगों के आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा गलतियां भी हुई हैं देखो, और तो ये मान के चलिए आपके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, ठीक। आगे देखते हैं, अब बात करते हैं group d के। तो भैया यदि आप you are candidate और आपके नंबर 75 टू 77 में आ रहे हैं तो भी आपके सिलेक्शन होने के चांसेस हैं। इसमें भी आप प्लस माइनस तीन का रखें, और यदि आपके प्लस तीन है तो ज़्यादा अच्छे चांसेस हैं, ठीक है। और वैकेंसी भी ठीक ठाक है, तो यदि आप प्लस तीन लेके आ रहे हैं तो बिल्कुल श्योर आप मान के चलिए कि आपका सिलेक्शन हो रहा है। और माइनस तीन के यदि आ रहे हैं तो थोड़ा सा आपके चांसेस हैं, फिर भी आपको डिमोटिवेट नहीं होना है, तैयारी अपनी करते रहना है, ठीक है। ओबीसी की बात की जाए तो बहत्तर से चौहत्तर, ऐसे यदि मैं ईडब्ल्यूएस की बात करूँ तो सत्तर से बहत्तर, एससी की बात करूँ तो पैंसठ से सड़सठ, और एसटी की बात करूँ तो साठ से बासठ होगा। यहाँ पर एक थोड़ा सा हट गया है, ठीक है। आगे देखते हैं। अब यदि बात की जाए स्टेनोग्राफर की तो आपको पता है कि इसका एग्ज़ाम सौ नंबर का पेपर होता है, इसके बाद पचास की स्किल होती है और पचास नंबर की स्टेनोग्राफी होती है। तो ओवरऑल दो सौ नंबर पर इसकी कट ऑफ बनती है। मैंने कट ऑफ आपको दिखा दी थी। इस बार का पेपर बहुत बैलेंस आया, तो ये मान के चलिए यदि आपके रिटर्न में you are candidate हैं और आपके नंबर बासठ से चौंसठ के रेंज में आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ऐसे ओबीसी साठ से बासठ, ईडब्ल्यूएस साठ से बासठ, इसके बाद एससी कैंडिडेट छप्पन से अट्ठावन और एसटी कैंडिडेट बावन से पचपन। यदि इस रेंज में यदि आप आ रहे हैं, क्योंकि वैकेंसी बहुत ज़्यादा है पिछले वर्ष की अपेक्षा में, तो मान के चलिए आपका बिल्कुल सिलेक्शन हो जाएगा। आप अपनी स्किल भी तैयार रखें, साथ ही साथ हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग बिल्कुल अच्छे से प्रिपेयर रखें, ठीक है।
चलो आगे बात करते हैं ग्रुप उसकी ड्राइवर की। यदि ड्राइवर का आपने एग्ज़ाम दिया और आपके नंबर you are category से पैंसठ की सड़सठ के रेंज में है, साथ ही साथ ओ बी सी बासठ से चौंसठ, ई डब्ल्यू एस साठ से बासठ, एस सी पचपन से सत्तावन और एस टी पचास से बावन यदि रेंज में है आपके नंबर तो आपके सिलेक्ट होने के चांसेस ज़्यादा हैं, ठीक है। तो ये मैंने जो कट ऑफ बताई है, ये मैंने एनालिसिस करने के बाद थोड़ा सा बताया हुआ है। बहुत सारे कैंडिडेट मेरे कॉन्टैक्ट में रहते हैं और मैं अपने चैनल पर एनालिसिस कराता रहता हूँ, साथ ही साथ एग्जाम सेंटर में भी पेपर का एनालिसिस कराता हूँ, तो उसके भी आप पे मैंने बताया। आपके हिसाब से कितनी कट ऑफ रह सकती है वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करते रहना है और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट भी करते रहना है यदि मेरा, मेरे द्वारा किया गया प्रयास आपको पसंद आ रहा हो तो, ठीक है। तो ओवरऑल वीडियो को लाइक कर देना। Thanks for your time.